हेलो बच्चों, आज हम लोग पार्ट नंबर टू को शुरू कर रहे हैं इंग्लिश को लेकर। बेसिकली जिनको नहीं पता है उनको मैं बता दूं कि ये हम लोग एक सीरीज़ शुरू किए हैं यूट्यूब पर, यू कैन डू नाम करके, ठीक है। बेसिकली हम इसमें क्या कर रहे हैं कि जो भी AMU का Grammar का पोर्शन होता है लैंग्वेजेस का, बल्कि हम कहें तो सारे Grammar पोर्शंस को मैं पढ़ाने वाला हूं आप लोगों को क्वेश्चंस के थ्रू। और बेसिकली इन क्वेश्चन से मुझे हेल्प क्या मिल रही है ना, कि मैं चीज़ों को आप लोगों को रिवाइज़ करा पा रहा हूँ कि आप लोगों को पढ़ना क्या है, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस के थ्रू मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपको पढ़ना क्या-क्या है, कैसे पढ़ना है, ठीक है। और इन क्वेश्चंस को भी हो सके तो आप दिमाग में रख लेना। अगर आपने पहला वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देखो, सही से समझो। 8-9 दिन के अंदर अगर तुम ट्रेन में भी हो, अभी जा रहे हो एग्ज़ाम देने, तो लगेगा एक दो घंटा यार, 2-3 घंटा, पूरा वीडियो को खत्मा डालो। सही कह रहा हूँ, वीडियो को भी खत्मा दोगे ना तो तुम बहुत सारे क्वेश्चंस करके आ जाओगे, ठीक है। तो जो देख रहे हैं उनको अटेम्प्ट कैसे करना है, इसको समझना कैसे मैं बता दे रहा हूँ आपको। सबसे पहले जो भी मैं Grammar पोर्शंस बताऊँ उस Grammar पोर्शन को आपको अच्छे तरीके से समझना है, उसको हो सके तो नोट डाउन भी कर लेना, और जो क्वेश्चंस मैं बता रहा हूँ उसको भी दिमाग में रखना है। पहला क्वेश्चन है, a tiger was killed by tiger, pick out the underline. हमें अंडरलाइन पिक आउट करना है। देखिए सर, ये हमें पूछा है टाइगर। बेसिकली ये टाइगर पूछता ना अ टाइगर, तो क्या हो जाता जानते हो, कॉमन नाउन हो जाता। लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है ये वाला टाइगर, इसी वजह से ये प्रॉपर नाउन हो जाएगा, क्योंकि इस वाले एक टाइगर को इस टाइगर ने मारा, तो जिस टाइगर ने मारा वो टाइगर स्पेसिफिक टाइगर था, इसी वजह से यहाँ पर प्रॉपर नाउन हो गया। कॉमन नाउन क्या होता है कि जिस नाउन से पूरे जाति का बोध हो, जैसे कि कुत्ता, बिल्ली। अब मैं बिरयानी कह दूं आपसे तो दुनिया में जहाँ जहाँ बिरयानी बनता है सब उसका मीनिंग ले लेगा। गाय कह दूं तो दुनिया में जितना गाय है सब आ गया। भैंस कह दूं तो दुनिया में जितना गाय भैंस है सब आ गया भैंस, वो सब कॉमन नाउन है। प्रॉपर नाउन क्या होता है, जिससे किसी एक चीज़ का बोध हो, जिससे किसी एक चीज़ का पता चले, जैसे कि हिमालय हो गया, कुतुब मीनार हो गया, m.s क्लासेस 99 हो गया, ठीक है, ऐसे ऐसे चीज़ें हैं, तो प्रॉपर नाउन हो गया। एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है ना, जैसे कि कोई फीलिंग्स हो गया, हम बोल सकते हैं कि सैडनेस हो गया या फिर स्वीटनेस हो गया, ये सब एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स होते हैं। जैसे कि आप किसी भी चीज़ को महसूस कर सकते हो, सिर्फ उसको गिन नहीं सकते हो, सिर्फ महसूस कर सकते हो, वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो यहाँ पर right answer option number B proper noun होगा। आगे हम देखें तो पुलिस इज अ, पुलिस क्या है, बेसिकली एक कलेक्टिव नाउन है। जब भी पूरे गिरोह का, पूरे झुंड की बात करी जाए ना बाबू, तो वो कलेक्टिव नाउन होता है, ठीक है, कलेक्टिव नाउन होता है। तो कलेक्टिव नाउन किसको कहते हैं, जब पूरे झुंड की बात करी जाए। तो पुलिस से मतलब है पूरे पुलिस के झुंड की बात की जा रही है, तो वहाँ पर ये कलेक्टिव नाउन हो जाएगा। यहाँ पर प्रॉपर नाउन क्या होगा भाई, तो प्रॉपर नाउन अभी मैंने आपको बताया, फिर से बता रहा हूँ ताकि आपके जहन में बात बैठे, जिससे किसी एक चीज़ का बोध हो वो प्रॉपर नाउन होता है, स्पेसिफिक चीज़ का। कॉमन नाउन क्या होता है भाई, तो हम बोल सकते हैं कि जिससे पूरे जाति का बोध हो, तो जो फीलिंग्स एक्सप्रेस किए जाते हैं उसको सिर्फ महसूस किया जा सके वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है आइडेंटिफाई द प्रोनाउन, प्रोनाउन को हमें बताना है। तो प्रोनाउन होता क्या है सबसे पहले ये जान लो, जो नाउन की जगह पर इस्तेमाल होता है वो प्रोनाउन होता है। अब नाउन क्या होता है, तो किसी भी चीज़ के जगह के कुछ ही भी चीज़ के नाम को हम लोग नाउन कहते हैं, और उनकी जगह पर दिस, डैट, ये सब चीज़ें जो यूज़ होती हैं ना वो प्रोनाउन कहलाती हैं। तो प्रोनाउन क्या है, जो नाउन की जगह पर इस्तेमाल हो। तो नाउन की जगह पर यहाँ पर दिस इस्तेमाल हुआ है, तो दिस क्या हो गया, यहाँ पर प्रोनाउन हो गया। यहाँ पर पूछा था हमको क्या कि प्रोनाउन ही पूछा था हमसे, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया। आगे है एब्स्ट्रैक्ट नाउन ऑफ यूथ, तो यूथ का क्या हो जाएगा, अच्छा यंग यहाँ लिखा है, यंग का क्या हो जाएगा, यूथ, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है they did the work, last में हमेशा देयर सेल्फ नहीं लगता है कभी भी, हमेशा लगता है देम सेल्फ्स, ठीक है। यहाँ पर दो हो गया है, इसको सही कर लेना, एक ही है, ठीक है। तो they did the work themselves. यहाँ पर लिखा हुआ pick out the abstract noun, तो यहाँ पर स्वीटनेस जो होता है ना, ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है। स्वीटनेस क्या होता है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है। हाँ, एक बात मैं, एक बच्चा मुझसे बोल रहा था कमेंट करके, बताइए सर ये क्वेश्चंस आपको कहाँ से मिले हैं ना। देखो बाबू, ये सारे क्वेश्चंस जो हैं इंटरनेट पर अवेलेबल हैं। ये सारे questions you can search out, अलग अलग वेबसाइट्स पर ये सारे क्वेश्चंस प्रेजेंट हैं, ठीक है। तो उन सारे क्वेश्चंस से जो मुझे एक्सपेक्टेड लगता था वो मैंने उठाया है भाई, जो मुझे एक्सपेक्टेड लगता था वो मैंने उठाया है। और इसमें मैं बता दूं, स्टडी अड्डा का भी क्वेश्चन है। पहले पिछला वीडियो जो मैंने बनाया था उसमें जो तो, तो पूरा स्टडी अड्डा से मैंने लिया था, ठीक है। तो अलग अलग जगहों से मैंने क्वेश्चंस उठाए हैं ताकि वो आपको मेहनत ना करना पड़े, ठीक है। अलग अलग क्वेश्चन से ऐसे ऐसे एम यू जामिया वाला तो बेचारा क्वेश्चन ही नहीं बनाता है, मैथ को छोड़ करके मैं बोल रहा हूँ, जामिया वाला क्वेश्चन बनाता ही नहीं है, वो सारा नेट से उठा के डालता है, ठीक है। एम यू वाले को भी मैंने देखा कि वो पचास परसेंट से ज़्यादा क्वेश्चंस नेट से उठा कर देते हैं। भाई कहाँ से कोई क्वेश्चन लाएगा यार, इतना थोड़े बनाने बैठा है कोई। वो सेलेक्टेड क्वेश्चंस देखते हैं। इंटरनेट इतनी बड़ी दुनिया है ना बाबू कि उसमें गुम हो जाओगे तुम, नाखून के बराबर नहीं हो, इतना बड़ा है इंटरनेट, ठीक है। तो हर कोई इंटरनेट पर डिपेंडेंट है, मैं भी, आप भी, और हर कोई डिपेंडेंट है। कोई खुद से नहीं कर रहा है कुछ भी, बल्कि किए हुए चीज़ों को मॉडिफाई करके आप तक पहुंचाया जा रहा है। क्योंकि आप अगर खोजने जाओगे तो आपको थोड़े ना पता चलेगा कि मेरे लेवल का क्या है, कुछ पता नहीं चलेगा। लेकिन मैं पढ़ चुका हूँ, मैं अभी ऊपर हूँ आपसे, आईआईटी की पढ़ाई कर रहा हूँ, तो इन सब जगहों पर जब मैं हूँ तो वहाँ तक मुझे पता है कि इस लेवल का क्वेश्चंस आपसे पूछ सकता है। इसी वजह से मैं इधर उधर से पिक आउट करके बढ़िया से कलेक्शंस आपको दे रहा हूँ, ठीक है। तो सिक्स का pick out the abstract noun, उस बच्चे का जवाब मैं देने की कोशिश किया हूँ। सिक्स का ऑप्शन नंबर बी हो गया स्वीटनेस। आगे यहाँ पर this book is mine, pick out the underline, हमें अंडरलाइन बताना है। देखो इस एक कंसेप्ट याद रखना, कभी भी नाउन के साथ प्रोनाउन नहीं आता है। तो यहाँ पर नाउन क्या है, बुक है, इससे पहले प्रोनाउन क्या है, दिस है, इसका मतलब ये प्रोनाउन अब एडजेक्टिव में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, अपने आप एडजेक्टिव में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अगर पूछता मुझसे कि दिस बताइए क्या है, तो मैं कहता कि सर दिस एडजेक्टिव है, लेकिन माइन पूछ दिया मुझसे, तो इज़ तो हमारा प्रोनाउन हो नहीं सकता है, ठीक है, और बुक तो नाउन है, ये एडजेक्टिव हो गया, बचे हुआ वर्ड माइन है तो यही हमारा प्रोनाउन हो गया, और माइन ही पूछा था, यहाँ पर अंडरलाइन करना भूल गया है, ठीक है। तो सेवन का option number B is the right answers. ये माइन क्या है यहाँ पर, प्रोनाउन है, और ये दिस क्या है यहाँ पर, एडजेक्टिव है। दिस एडजेक्टिव क्यों हो गया, बच्चे कहेंगे दिस तो प्रोनाउन होता है, लेकिन याद रखना नाउन और प्रोनाउन एक साथ आता है ना, तो जो प्रोनाउन होता है वो एडजेक्टिव में अपने आप कन्वर्ट हो जाता है। यहाँ लिखा हुआ है that is my pen, ठीक है, तो पिक आउट द प्रोनाउन, हमें प्रोनाउन पिक आउट करना है। तो देखो डैट यहाँ पर है, उसके बाद वर्ब है, इसका मतलब ये डैट क्या है, प्रोनाउन है। अगर यही मुझसे कहा जाता कि पिक आउट द एडजेक्टिव, तो मैं क्या करता, माई को उठाता, क्योंकि माई जो होता है ना वो हमेशा एडजेक्टिव ही होता है, इस बात का याद रखना, माई हमेशा एडजेक्टिव होता है। तो एट का हमें पूछा है कि प्रोनाउन बताना है, तो एट का डी हो गया, डैट प्रोनाउन है, ठीक है, तो एट का ऑप्शन नंबर डी हो गया। यहाँ लिखा हुआ है the idiom add fuel to the fire, यानी कि फायर के अंदर फ्यूल ऐड करने का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि to make the matter worse, matter को और ज़्यादा ख़राब करना क्या कहलाता है, add fuel to the fire. कहीं पर झगड़ा हो रहा था उसमें और जाकर के कुछ दो तीन को बात बोल के झगड़ा लड़ा देना, यही कहलाता है add fuel to the fires, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पर हुआ है the idiom wolf in sheep clothing means, इसका क्या होता है, a malicious person in disguise. तो टेन का ऑप्शन नंबर ए हो गया। नेक्स्ट है हमारे पास ये इडियम्स आप हो सके तो याद कर लेना, रट लेना जिस तरीके से हो सके, ठीक है, कुछ आशाएं हैं इसमें से आने के। The idiom at one's wits ends means, ये प्रोप्लेक्स्ड भी होता है, कंफ्यूज भी होता है, पजल्ड भी होता है। तो option number D is the right answer होगा इस इलेवन का। नेक्स्ट है हमारे पास the idiom blessing in disguise means, ठीक है, तो a person in disguise, hidden blessing, playing and, तो हम बोल सकते हैं कि hidden blessing is the right answers, ठीक है, hidden blessing is the right answer, option number B. और हाँ, इस बार मैं जामिया का क्वेश्चन देखा तो मैं पागल रह गया यार, दंग रह गया। सारा क्वेश्चन एक वेबसाइट से उठाया था वो, अब वो वेबसाइट्स को मैं रिलीज़ नहीं करूँगा, लेकिन मैं अगले साल से इंशाल्लाह जामिया की, और बाप रे बाप एथी का क्वेश्चन, एसएसटी का और साइंस का कहाँ से आता है तो मैं तो हंड्रेड परसेंट कह दूंगा। अगले साल से जो मैं जामिया की तैयारी कराने वाला हूँ ना, उसमें से अस्सी गो क्वेश्चन, अस्सी गो नहीं सत्तर गो या फिर साठ गो, साठ गो क्वेश्चन की मैं गारंटी ले सकता हूँ। और फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर पढ़ाऊँगा बच्चों, याद रखना, मैं कभी भी पैसा नहीं मांगूंगा, ठीक है। क्योंकि मैं जानता हूँ बहुत बच्चे ऐसे हैं जिनके पास दूर पाँच रुपया सही से नहीं पड़ता है, उसमें भी बच्चों को पैसा देना बहुत बुरी बात है। मुझे बहुत ही ख़राब लगता है जनरली पैसा मांगने वालों से, मुझे सख्त नफरत हो जाता है, मैं उनको देखता हूँ तब। पैसा मांगने वाले से तो मुझे बहुत नफरत है भाई। यूट्यूब से आ जाता है, इतना आ जाता है कि घर और चल जाता है, है बहुत है मेरे पास, और एक्सटर्नल तो मेरे पास बहुत आता है, ठीक है, एक्सटर्नल मेरे पास बहुत सोर्सेस हैं। तो आप लोगों से पैसा मांगूँ ये मेरा हक ही नहीं बनता है, ठीक है। इसी वजह से मैं पैसा नहीं मांगता हूँ जनरली। नहीं तो इन सब चीज़ों के लिए पैसे, बहुत बच्चे ऐसे हैं जो कि पैसे देने के लिए भी रेडी हैं, लेकिन मैं उनसे पैसे नहीं ले रहा हूँ। मैं आसानी से ले सकता हूँ, पैसे देने के लिए रेडी हैं मुझे, लेकिन नहीं, पैसे के लिए नहीं करना है काम। बहुत भाई जब इतना इतना ज़्यादा ज़्यादा पैसा ले रहा है सब इस सब काम के लिए, भाई कहाँ काम है? एगो टेस्ट ले रहे हैं आप, आप पैसा ले रहे हैं आप धकड़ा धकड़ा के, सही, इतना इतना पैसा आज झींटा जा रहा है एक एथी के नाम पर। तो उन सब चीज़ों को मैं ख़त्म करना चाहता हूँ और इंशाअल्लाह धीरे धीरे ख़त्म करूँगा, ठीक है। और अगले साल से जामिया में एम एस क्लासेस फोड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसका the idiom blessing in disguise का मतलब क्या होता है, हिडन ब्लेजिंग। यहाँ पर लिखूँ मैं the idiom crocodile tears means, तो क्या होता है कि a false display of the grief, ठीक है। थर्टीन का option number B is the right answer. The idiom hue and cry means, इसका मतलब क्या होता है, एनी लाउड पब्लिक आउटक्रेसी, ठीक है। तो फोर्टीन का ऑप्शन नंबर बी हो गया, ये सब याद कर लेना। The idiom in a nutshell means हम बोल सकते हैं कि in a very brief form, हाँ ये हो जाएगा। फिफ्टीन का option number D in a very brief form, ठीक। यहाँ पर लिखा हुआ है the idiom kangaroo court means, इसका मतलब क्या होता है, तो an illegal court. Kangaroo court का मतलब क्या होता है, एक इलीगल कोर्ट। तो सिक्सटीन का ऑप्शन नंबर सी हो गया। नेक्स्ट हम देखें the idiom man of the world means, इसका मतलब होता है कि एन एक्सपीरियंस्ड पर्सन। कहाँ है भाई, हाँ option number C an experienced person, ठीक है। The idiom under a cloud means, तो इसका मतलब होता है अंडर सस्पिशियस कंडीशन। तो option number A is the right answer, under a suspicious condition, ठीक है। तो एटीन का ऑप्शन नंबर ए हो गया। The idiom only tongue means, तो हम बोल सकते हैं कि वो होता है फ्लैटरी वर्ड्स। क्या हो जाएगा वो, फ्लैटरी वर्ड्स, ठीक है। और कहीं हल्ला मत करना सब तुम के एम एस क्लासेस बोल रहे थे कि जामिया का पता चल गया है कहाँ से आता है क्वेश्चन, उस वो लोग जान जाएगा तो फिर आगाह हो जाएगा, ठीक है। मुझे पता है किस वेबसाइट से वो लोग इंग्लिश का क्वेश्चन उठा रहा है, या फिर किन किन वेबसाइट से मैंने एनालिसिस बहुत ही रात रात भर जाके किया है कि पता नहीं, मुझे पता करना था कि आखिर ये दे कहाँ से रहे हैं। दे तो रहे हैं वो इंटरनेट से, AMU वाले भी यही कर रहे हैं, दे तो रहे हैं इंटरनेट से ही ये लोग भी उठा करके बना, एक दो वर्ड्स बनाता है वो लोग AMU वाला, मैं मानता हूँ, लेकिन पाँच क्वेश्चन या छः क्वेश्चन तो वो लोग इंटरनेट से उठा के दे रहा है।
ठीक है, तो ये सब चीज़ें हैं। तो मुझे पता चल गया है कि सोशल साइंस का, साइंस का, मैथ का तो मैं कहूँ पक्का कहूँगा कि क्वेश्चंस बनाते हैं जनरली जामिया वाले। मैथ के जैसे 25 क्वेश्चन आता है ना, तो उसमें से वो लोग 10 क्वेश्चन जो है वो बनाते हैं, लेकिन उसमें से भी 15 क्वेश्चन या फिर 10 क्वेश्चन वो लोग इंटरनेट से उठाते हैं। हर कोई इंटरनेट से उठा रहा है यार। आज आईआईटी में जो क्वेश्चंस आते हैं ना बाबू, वो तुमको इंटरनेट पर मिल जाएंगे। इतना बड़ा एथी है। तो इंटरनेट की दुनिया बहुत बड़ी है यार, का क्या नहीं है, हर कोई इंटरनेट पर डिपेंडेंट है। यूनिवर्सिटी हो, स्कूल हो, हर कोई डिपेंडेंट है यार। ठीक है, तो यहाँ पर अंडर अ क्लाउड का मतलब क्या हो जाएगा, अंडर अ सस्पिशियस कंडीशंस। यहाँ पर है the idiom only tongue means flattery words. ठीक है, तो 19 का भी हो गया। ठीक है, यहाँ पर last night I went to meet my uncle and यहाँ पर गलत है, हाँ सही है, सही है, एंड लेफ्ट माई कीज। तो प्रोनाउन हमें बताना है, तो यहाँ पर आई प्रोनाउन हो जाएगा। ठीक है, आई। यहाँ पर देखो लास्ट, लास्ट प्रोनाउन हो सकता है, कभी नहीं हो सकता है, नाइट कभी नहीं हो सकता है, माई तो हमेशा एडजेक्टिव होता है, इस बात का याद रखना आपके लेवल का। तो option number C is the right answer, I. यहाँ देखो doctor Rajendra Prasad was the first president of the India. ये क्वेश्चन आपको I think study अड्डा पर मिल जाएगा। ठीक है, तो सारा क्वेश्चन इंटरनेट पर अवेलेबल है, बस आप लोग अगर खोजने जाओगे ना कि आपके लेवल का क्या है तो कुछ पता नहीं चलेगा, सारा टाइम बर्बाद हो जाएगा। लेकिन मुझे पता है इतने ऊपर लेवल पर मैं, आप, आप लोगों के हिसाब से तो मैं अभी ऊपर लेवल पर ही हूँ, तो मुझे पता है कि आप लोगों के लेवल का क्वेश्चन क्या-क्या होता है, कैसे कैसे पूछते हैं, क्या-क्या हो सकते हैं, बस फाइंड आउट किया आदमी। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और फिर हम बोल सकते हैं कि president India, both A and C, तो बोथ ए एंड सी हो जाएगा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी हमारा क्या है, प्रॉपर नाउन है, और हम बोल सकते हैं कि सी इंडिया भी एक प्रॉपर नाउन है। ठीक है, तो option number D is the right answer, both A and C. आगे देखें हम the idiom French leaves means, इसका मतलब होता है लीव विदाउट इन्फॉर्मेशन। ठीक है, 22 का option number B is the right answer, leave without information. यहाँ लिखा हुआ है the castles in the airs means, यहाँ इसका सही आंसर हो जाएगा ड्रीम और डिज़ायर, और या होता है डे और अ ड्रीम और अ होप, यानी कोई चाहत थी आपकी जो कि पूरा नहीं हो पाया, उसको कहते हैं हम लोग कैस्टल्स इन द एयर्स। ठीक है, तो डे या ड्रीम और अ होप और a desire unlikely to be realised. New Delhi क्या है भाई, तो common noun proper, proper noun है न्यू दिल्ली। ठीक है, तो 24 का ऑप्शन नंबर बी हो गया। प्रॉपर नाउन बता दिया हूँ, सॉरी ये नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा प्रॉपर नाउन। ठीक है, तो 24 का option number C is the right answer, proper noun. आगे यहाँ पर देखें हम लोग राशिद मेट आमिर, ठीक है, दे डिसाइडेड, ठीक है, दे डिसाइडेड होगा, वी डिसाइडेड हो नहीं सकता है, ही डिसाइडेड हो नहीं सकता है, क्योंकि राशिद और आमिर दो नाउन की बात कर रहा है। तो 25 का option number B, they decided to go to the market. ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं बच्चों। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताना, गला फंस जाता है बनाने में वीडियो, एकदम मतलब एनर्जी के साथ नहीं पढ़ाऊंगा तो फिर आप लोगों को भी पढ़ने में मज़ा नहीं आएगा ना, नींद आप लोगों को भी आने लगेगी। तो बताना कमेंट करके कैसी लगी वीडियो। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कर भला सो हो भला। Thank you.